हेलो एवरीवन, मेरी यूट्यूब चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं बना रही हूँ modak. तो उसके लिए मैंने कुछ बेसिक सा इंग्रेडिएंट्स लिया है। तो सबसे पहले हम डो लगा लेते हैं। तो उसके लिए मैंने मैदा लिया है दो सौ ग्राम। उसके अंदर मैं थोड़ा सा नमक डाल दिया और थोड़ा सा ऑयल डाल दिया है ताकि आटा हमारा थोड़ा अच्छे से मुलायम और सॉफ्ट बन जाए और जो ये modak बनते हैं वो भी खाने में थोड़े क्रंची लगे और सॉफ्ट लगे। तो उसके लिए जिस तरीके से हम पूरी या रोटी का आटा लगाते हैं ऐसे ही हमको आटा लगा के रख लेना है और उसको हमें थोड़ी देर के लिए ढक के रख देना है। तब तक हम उसके अंदर जो स्टफिंग करते हैं उसकी तैयारी कर लेते हैं। तो मैंने दो सौ ग्राम गुड़ लिया है। गुड़ को हम थोड़ा सा पका लेंगे, नरम कर लेंगे हल्का हल्का। गुड़ को हमें हल्की आंच पर ही पकाना है ताकि वो ज़्यादा कड़क ना हो जाए। तो ये गुड़ हमारा पक के तैयार हो गया है। अभी उसके अंदर हम सब सामग्री डालते हैं एक एक करके। ये मैंने जो नारियल है उसको ऐसे मिक्सर में पीस के रख लिया था, तो उसको भी थोड़ा अच्छे से ऐसा गुड़ के अंदर में मिला देंगे ताकि गुड़ सब जगह पे सब नारियल के अंदर में मिल जाए अच्छे से। अभी थोड़ी सी किशमिश डाल देते हैं, थोड़ी बादाम है, थोड़ा काजू है, सबको मैंने छोटे छोटे टुकड़ों में काट के रखा था। तो ये सबको हमें अच्छे से मिला देना है। ये हमारा मिश्रण तैयार हो गया है। और हमें जो आटा गूंद के रखा था उसकी हम छोटी छोटी लोई बना लेते, जितनी हम पूरी बनाते हैं। आप अपने पसंद से जितने प्रकार के बड़े या छोटे modak चाहिए उतनी पूरी आप बेल सकते हो। मैंने तो बहुत छोटे छोटे बनाए हैं। तो अभी हम सबकी पूरियाँ बेल के रख लेते हैं, फिर बीच में हम उसका स्टफिंग करेंगे। और ये खाने में भी हेल्दी होते हैं क्योंकि इसमें कोकोनट है, बादाम है, सब है, तो ये खाने में बहुत ही हेल्दी होते हैं। तो चलो हम इसका स्टफिंग कर लेते हैं। तो इसको अच्छे से एक चम्मच ऐसा बीच में रखा है और धीरे से हमको एक एक करके ऐसे जैसे हम साड़ी में प्लेट डालते हैं ना, वैसे हमको प्लेट प्लेट डालते जाना है। इसका शेप बनाना बहुत ही आसान है, आप ध्यान से देखना। ये इसको अगर आप इस तरीके से बनाएंगे तो पहली बार में आपके modak परफेक्ट बनेंगे। ये ऊपर में ऐसा थोड़ा ऐसा दबा देंगे ताकि तेल में डालेंगे तो ये फूल ना जाए। तो ऐसे हमें इसको अच्छे से दबा लेना है और जो भी एक्स्ट्रा आटा है उसको हम निकाल लेंगे। और ऊपर में जैसे हम दिया में बाती रहती है ना, उस तरीके का ऊपर बना लेंगे और साइड से हम थोड़ा ऐसा पकड़ के ऐसे चपटी से ऐसा कर लेंगे और तो ये हमारे परफेक्ट शेप के ऐसे modak बन जाएंगे। हम सारे modak इसी तरीके से बना के रख लेंगे। ये देखो कितना अच्छा, पहली बार में ही आप बनाओगे तो इतना मस्त बनेगा ये। आपको कुछ ज़्यादा प्रैक्टिस की भी इसमें ज़रूरत नहीं है। और मैंने एक कढ़ाई रखा, उसके अंदर मैं तेल डाल दिया है। तेल को हमें हल्का हल्का ही गर्म करना है, ज़्यादा गर्म नहीं करना है। और हम सब modak को एक एक करके डाल देंगे और modak को बीच बीच में हम पलटते जाएंगे।
Modak बन के तैयार हो गए हैं, तो इसको हम एक प्लेट के अंदर में निकाल लेते हैं और ये ठंडा होता है तब इसको हम भगवान जी को भोग लगाएंगे। अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी है तो इसको लाइक करना, शेयर करना और मेरी चैनल पर नए हैं तो आप मुझे मेरी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मेरी वीडियो देखने के लिए thank you.